Hello students, welcome to this channel. I am your maths teacher. Today I'm class 9th maths chapter compound interest without using formula. Exercise 2A question number 10 और ये इस एक्सरसाइज का आपका लास्ट क्वेश्चन है जिसे हम यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं। तो बहुत ही अच्छे से देखिएगा एंड इसकी इस एक्सरसाइज के वन टू नाइन क्वेश्चन हम प्रीवियस वीडियोस में सॉल्व कर चुके हैं, जिन्हें भी आप ज़रूर वॉच करें ताकि आपको ये एक्सरसाइज बहुत अच्छे से समझ में आ सके और आप एग्जाम में अच्छे मार्क्स ला सकें। Okay, so your question is find the compound interest on rupees four thousand occurred in 3 years where, where the rate of interest is 8% for the first year, first year के लिए 8% है and 10% per year for the second and second year and third year. ठीक है, this is your question. So सबसे पहले we have यानी कि जो हमें गिवन होगा, यहाँ पे देखिए ये आपका जो गिवन है प्रिंसिपल अमाउंट यानी कि P रुपीज फोर थाउजेंड है। ओके, फोर थाउजेंड एंड आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट यानी कि आर वन फर्स्ट ईयर के लिए है आपके पास एट परसेंट, ठीक है, and then R two equals to R three because second and three third year के लिए सेम है आपके पास कितना है टेन परसेंट है। ओके, टेन परसेंट गिवन है एंड जो टाइम है वो यानी कि टाइम को टी से डिनोट करते हैं वो थ्री ईयर्स, राइट। ओके, तो इसे हमें सॉल्व करना है एंड हमें बताना है Compound Interest. तो जो इसके लिए हम यूज़ करेंगे, फॉर्मूला यूज़ करेंगे, अमाउंट का फॉर्मूला हम यूज़ करेंगे, वो होता है आपका principal in bracket one plus R one upon hundred, one plus R two upon hundred and one plus R three upon hundred. क्योंकि थ्री इयर्स के लिए और आपके पास थ्री डिफरेंट, uh, यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन है, तो हम इस फॉर्मूला का यूज़ करेंगे। यहाँ पे जो आपका ए है दैट इज अमाउंट, ठीक है, इसे फाइनल अमाउंट या जो भी आप कहना चाहें, ये जो पी है this is this is your principal amount and R is rate of interest, okay, and T that is your time. आओ इसी फॉर्मूले में आप वैल्यू पुट करिए एंड क्वेश्चन को सॉल्व कर दीजिए। लेट्स सॉल्व दिस क्वेश्चन। यानी कि अमाउंट प्रिंसिपल है आपके पास four thousand rupees bracket one plus R one है आपके पास कितना है यहाँ पे देखिए एट परसेंट है, eight upon hundred and then one plus ten upon hundred हो जाएगा बिकॉज सेकंड के लिए आर कितना है टेन है, R two and one plus ten upon hundred क्योंकि थर्ड यानी कि जो आर थ्री है वो भी टेन ही है। नाउ इसे हमें क्या करना है, कैलकुलेट करना है। कैलकुलेट कर लेते हैं। अब देखिए फोर थाउजेंड यहाँ पे वन लेट करके हम क्या ले लेंगे, एलसीएम ले लेंगे। जब एलसीएम लेंगे तो एलसीएम हंड्रेड आ जाएगा आपके पास। वन डिवाइड करेगा हंड्रेड बचेगा, जो इस वन को मल्टीप्लाई करेगा यानी कि हंड्रेड वन ज़ा हंड्रेड हो जाएगा आपके पास। प्लस है तो प्लस हंड्रेड इसको डिवाइड करेगा कैंसिल आउट, वन बचेगा, वन एट को मल्टीप्लाई करेगा तो एट वन ज़ा एट ही होगा आपका, राइट। नेक्स्ट में भी हम वन लेकर के एलसीएम ले लेंगे। लेट्स एलसीएम ले लिया हमने, वन डिवाइड करेगा तो हंड्रेड बचेगा, हंड्रेड वन को मल्टीप्लाई करेगा तो हंड्रेड वन ज़ा हंड्रेड होता है, राइट। प्लस हंड्रेड इसको जब डिवाइड करेगा तो कैंसिल होकर के कितना आएगा आपके पास, वन आएगा। एंड वन इंटू टेन, टेन वन ज़ा टेन ही होता है। एंड then यहाँ पे भी एलसीएम हम ले लेंगे वन, और एलसीएम आएगा वन एंड हंड्रेड का हंड्रेड, वन डिवाइड करेगा हंड्रेड बचेगा, जो वन को मल्टीप्लाई करेगा इट मीन्स हंड्रेड वन ज़ा हंड्रेड, प्लस है तो प्लस हंड्रेड डिवाइड करेगा इसको कैंसिल आउट, वन बचेगा वन यानी कि टेन वन ज़ा टेन हो जाएगा आपके पास। नाउ ऐसे देख लीजिए, कैलकुलेट करते हैं हम यहाँ पे amount equals to four thousand in bracket hundred plus eight one hundred eight हो जाएगा एंड हंड्रेड। एंड यहाँ पे देखिए hundred plus ten it means one hundred ten upon hundred and ये भी हो जाएगा आपका one hundred ten upon hundred, right. अभी देखिए ए इक्वल्स टू यानी कि amount equals to four thousand into one hundred eight upon hundred into one hundred ten upon hundred multiplied one hundred ten upon hundred. आपको बहुत ही ध्यान से ही ये सारी कैलकुलेशन करनी है, बिकॉज अगर आपने छोटी सी भी गलती की तो आपका कैलकुलेशन गलत हो जाएगा और कैलकुलेशन गलत हो जाएगा तो आपका आंसर कभी भी सही नहीं आएगा। इसलिए बहुत ही ध्यान से एक एक डिजिट को भी ध्यान में रखते हुए ही आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है, क्योंकि अगर एक भी डिजिट आपने गलत किया और गलत हो जाएगा आपका आने वाला फाइनल आंसर तो आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे। इसलिए बहुत ही ध्यान से एक एक डिजिट को देख करके इस क्वेश्चन को आपको क्या करना है, सॉल्व करना है। ठीक है, चलिए आगे अभी क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे देखिए अमाउंट अभी आपके दो zero and one zero one zero cancel out, यहाँ से भी दो ज़ीरो एंड ये दो ज़ीरो आपके कैंसिल आउट हो जाएंगे। अभी देखिए देखते हैं क्या बचा है यहाँ से, forty multiplied one zero eight multiplied, यहाँ से देखिए ये ज़ीरो कैंसिल हो चुका है, इलेवन बचेगा, यहाँ से इलेवन बचेगा एंड डिनोमिनेटर में आपके बचेगा हंड्रेड। एक ज़ीरो अभी भी कैंसिल हो सकता है तो हम क्या करेंगे, कैंसिल कर देंगे। अभी देखिए आपका अमाउंट क्या हो जाएगा, यहाँ से four multiplied one zero eight multiplied eleven multiplied eleven upon ten आपके पास बचेगा। ठीक है, आपके पास ये बच रहा है। अभी आप देखिए आप इस टेन को इससे यहाँ पे हम कैंसिल कर देते हैं, ये टू से डिवाइड हो सकता है, यानी कि टू फाइव ज़ा टेन होगा, टू फोर ज़ा एट होगा और ये टू फाइव ज़ा टेन हो जाएगा। और देखिए यहाँ पे अमाउंट इक्वल्स टू हो जाएगा four multiplied fifty four multiplied eleven into eleven हो जाएगा एंड डिवाइड में है आपके पास फाइव है, ठीक है, आपके डिवाइड में है फाइव। अभी हम क्या करते हैं, अभी देखिए यहाँ पे फिफ्टी फोर एंड फोर का अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो देखिए फोर फोर ज़ा सिक्सटीन होता है, फोर फाइव कैरी वन, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी एंड वन ट्वेंटी वन हो जाएगा, राइट। इंटू इलेवन इंटू इलेवन कितना होता है आपका वन ट्वेंटी वन होता है एंड फाइव, ओके। अभी अमाउंट इक्वल्स टू क्या हो जाएगा आपका टू हंड्रेड सिक्सटीन मल्टीप्लाइड वन ट्वेंटी वन आपका होता है, ये होता है आपका twenty six two thousand twenty six thousand one hundred thirty six divide by five. इसको हम क्या करेंगे अभी फाइव से डिवाइड कर देंगे तो यहाँ पे देखिए अमाउंट आपका आ जाएगा five thousand two hundred twenty seven point two, ये रुपीज़ में आपका ये आपने अमाउंट फाइंड कर लिया है ना यहाँ पे। बट हमें अमाउंट फाइंड करने के लिए क्वेश्चन में इसने नहीं कहा था, क्वेश्चन कह रहा था आप हमें बताइए Compound Interest, ठीक है, हमें Compound Interest बताना है थ्री इयर्स का। तो हमने तो अभी अमाउंट फाइंड किया है, राइट, अमाउंट हमने फाइंड कर लिया है, बट we know that जो आपका कंपाउंड या Compound Interest यानी कि सी आई होता है वो होता है आपका अमाउंट माइनस प्रिंसिपल। जो आपका टोटल अमाउंट आया है उससे हम क्या करेंगे, प्रिंसिपल को माइनस कर देंगे। जब प्रिंसिपल को माइनस करेंगे देन हमारा Compound Interest आ जाएगा। तो अभी देखिए अमाउंट आपके पास आया है five thousand two hundred twenty seven point two minus principal आपके पास कितना है यहाँ पे देखिए फोर थाउजेंड रुपीज़ है, ये देखिए प्रिंसिपल अमाउंट इज फोर थाउजेंड, ठीक है, यहाँ पे पुट कर देंगे हम फोर थाउजेंड, ठीक है। तो अभी देखिए आपका जो सी आई है Compound Interest, आप फाइव थाउजेंड से four five thousand two hundred twenty seven point two से फोर थाउजेंड माइनस करेंगे देन आ जाएगा twelve hundred twenty seven point two, ठीक है। जो आपका सी आई Compound Interest है वो twelve hundred twenty seven point two rupees आपका आएगा। यही आपका फाइनल आंसर है। ओके, आई होप आपको chapter compound interest without using formula exercise two A question ten बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट है देन आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। एंड अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए देन प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। Thank you for watching.